हेलो स्टूडेंट्स, फिजिकल और मैकेनिकल हजार्ड्स पे थे हम। आपका यहाँ तक मैंने आपको बता दिया था कि आपके कौन कौन से हजार्ड्स आपके LABORATORY के अंदर हो सकते हैं HISTOPATHOLOGY लैब में। और आपका अब हम पढ़ेंगे आज का आपका फिजिकल और मैकेनिकल हजार्ड। इसमें मैंने आपको थोड़ा बहुत बता दिया था कि आपकी जो इक्विपमेंट्स होते हैं वो क्या करते हैं, आपके हजार्ड्स क्रिएट करते हैं आपके लैब में, अगर आप उन्हें अच्छे से हैंडल और केयर नहीं करते हो तो। आपके आयोनाइजिंग और non ionizing radiations, electrical, poor equipment design और work organisation, tripping tripping hazards, excessive noise और हीट। देखिए ये आपके कुछ आपके जो फैक्ट्स हैं, ये फैक्ट्स के हैं आपके हजार्ड्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। जैसे कि आपका रेडिएशंस होती हैं, रेडिएशंस बहुत ज़्यादा हजार्ड्स करती हैं आपकी लैब के अंदर अगर आप उनको ओपनली छोड़ देते हो, या फिर आपका इलेक्ट्रिकल करंट हो गया, या फिर आपका पुअर इक्विपमेंट डिजाइन्स हो गए, जैसे कि आपके ग्लास के जो लास्ट लास्ट आपके जो साइज़ होते हैं, लास्ट जो कॉर्नर होते हैं वो काफ़ी क्या होते हैं, शार्प होते हैं। तो इस टाइप का ग्लास आपने यूज़ नहीं करना जो शार्प हो आपकी कॉर्नर साइड से। तो इस टाइप की आपकी मैं आपका जैसे आपकी माइक्रोटोम हो गया, इन सब चीज़ों को आपको क्या करना है, वेल प्लेस्ड रखना है, अदरवाइज इनसे क्या हो सकता है, आपको हजार्ड्स हो सकते हैं। तो इसमें आपका जो है बहुत सारे आपके ये आते हैं, डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज आती हैं और उनको क्या है डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में बांटा गया है। मैंने आपको थोड़ा बहुत बता दिया था ग्रुप ए के बारे में, क्लास ए क्लास बी के बारे में मैंने बता दिया था आपको। थोड़ा मैं आज आपको दोबारा रिवाइज करा देता हूँ। देख लीजिए आपको क्लास ए के अंदर आता है कंप्रेस्ड गैसेस, ठीक है। कंप्रेस्ड गैसेस जैसे आपकी एलपीजी गैस होती है उसी टाइप की आपकी कंप्रेस्ड गैसेस होती हैं जो यूज़ होती हैं आपकी HISTOPATHOLOGY लैब में। जैसे कि आपका स्पिरिट लैंप हो गया, उस स्पिरिट लैंप की जगह पे आपके हीट के लिए क्या आपका कंप्रेस्ड गैस का यूज़ करते हैं। तो आपका यहाँ पे देख लीजिए सिलेंडर में भी एक्सप्लोड if heated और डैमेज्ड, ठीक है। आपका जो सिलेंडर होता है अगर वो हीट हो गया ज़्यादा तो उसका क्या है एक्सप्लोड होने के चांसेस होते हैं, फटने के चांसेस होते हैं, और फट गया तो फिर पूरी लैब में क्या हो जाएगा, आग लग जाएगी और बहुत सारे हजार्ड्स हो जाएंगे। सडन गैस इनसाइड, ठीक है, गैस फैल सकती है। The release of high pressure gas steams में पंक्चर the skin, ठीक है। और आपके अगर डायरेक्ट आपकी स्किन के कांटेक्ट में कहीं से वो फट कर आ गई तो क्या हो जाएगा, वो इतनी स्पीड से आती है कि आपकी स्किन को पंक्चर कर सकती है। तो आपको क्या करना है, प्रिकॉशंस क्या क्या ध्यान रखने हैं आपने, transport and handle with care, ठीक है। आप जब भी उसको ट्रांसपोर्ट करो, ठीक है, या फिर हैंडल करो तो आपको क्या करना है, बहुत केयरफुली उसको हैंडल करना है। Make sure cylinder are properly secured, आपका सिलेंडर जो होना चाहिए क्या होना चाहिए, सिक्योर होना चाहिए। आप रेगुलेटर पे आपने क्या रखना है, उसके रेगुलेटर को केयरफुली यूज़ करना है।
आपको रेगुलेटर जब क्या हो आपका काम ना हो तो आपको रेगुलेटर बंद कर देना है, जब काम हो तो रेगुलेटर ऑन करना है और आपको उसका जो यूज़ है वो आपको बिल्कुल केयरफुली करना है। अनदरवाइज क्या हो सकते हैं, उससे हज़ार हज़ार्स होने की चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। Store away from the source of heat और फायर। हीट और फायर से उसको दूर रखना है, क्योंकि जो आपके कोई भी कंप्रेसिबल गैस होती है जब उसको हीट के कांटेक्ट में लाते हैं तो उसकी, उसके अंदर जो होती है मोर्टेलिटी बढ़ जाती है उसके एटम्स की, जो गैस के एटम होते हैं, उस मोर्टेलिटी को क्या हो, उस मोर्टेलिटी को बढ़, बढ़ जाने की वजह से क्या हो जाता है, एक्सप्लोड होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो उसको एक्सप्लोड हीट से दूर रखना है और आग से भी दूर रखना है। यूज़ प्रॉपर रेगुलेटर, ठीक है, आपका रेगुलेटर का यूज़ क्या करना है आपने प्रॉपरली करना है। उसके बाद देख लीजिए क्लास बी के अंदर क्या होता है, आपके फ्लेमेबल एंड कंबस्टेबल मटेरियल आता है। देखिए फ्लेमेबल और कंबस्टेबल मटेरियल कौन से होते हैं, फ्लेमेबल और कंबस्टेबल मटेरियल में आपकी गैसेज आती हैं, ठीक है, और आपके कुछ आ, आ, आपकी ऑर्गेनिक सब्सटेंस और आपकी इनऑर्गेनिक सब्सटेंस भी आते हैं, जो क्या होते हैं एकदम से आपका एकदम से हीट के कांटेक्ट में आते ही फ्लेम दे देते हैं, या फिर उससे कि जलना स्टार्ट कर देते हैं जैसे हीट के कांटेक्ट में आते हैं। May burn or explode when expose to heat, spark और फ्लेम। देखिए सोडियम आपका बेसिक से एग्जांपल देता हूँ मैं, सोडियम, सोडियम को क्या होता है, सोडियम जैसे क्या होता है आपका एयर के कांटेक्ट में आता है या फिर वाटर के कांटेक्ट में आता है, एकदम से एक्सप्लोड हो जाता है और आग लगा देता है पूरे जहाँ पे भी होगा वो, ठीक है, तो एक्सप्लोड कर देता है। ऑक्सीजन के साथ बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है, ठीक है, ऑक्सीडाइजिंग मटेरियल के अंदर भी आता है वो, लेकिन फ्लेमेबल में भी आता है, आपका फ्लेम भी क्रिएट करता है। या फिर आपकी गैसेज, एलपीजी गैस की बात करूँ मैं, फ्लेमेबल होती है बहुत ज़्यादा, जैसे हीट या हीट के कॉन्टेक्ट में आती है, स्पार्क के कॉन्टेक्ट में आती है, एकदम से आपका आग दे देती है। तो आपका फ्लेमेबल और कंबस्टेबल मटेरियल का आपको साइन भी याद रखना है, ठीक है, साइन याद रखिएगा। ये साइन जो यहाँ पे बना रखे हैं ये आपको क्या है लैब में मिलेंगे, बहुत सारे आपके जो ये होते हैं आपके ऑर्गेनिक सब्सटेंस होते हैं, इनऑर्गेनिक सब्सटेंस होते हैं, जो जो आपके इक्विपमेंट्स वहाँ पे यूज़ होते हैं या फिर आपके जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं वहाँ पे, ठीक है, उनमें आपके केमिकल भी होते हैं आपके और अनदर इक्विपमेंट्स भी होते हैं या फिर आपके सिलेंडर्स होते हैं, उन पे आपको किसी न किसी पे इस टाइप की जो आपकी आ, आपकी जो ये आपके साइन बने हुए हैं ये आपको वहाँ पे दिखाई देंगे। तो इन साइन से आपने समझना है कि इससे क्या क्या हजार्ड्स हो सकते हैं। और इस ये, ये किस टाइप का है, देखिए जो अगर आपका फ्लेमेबल होगा तो इस टाइप का होगा, अगर आपका ऑक्सीडाइजिंग मटेरियल होगा तो आपको इस टाइप का साइन होगा आपको बना हुआ। तो देख लीजिए इसकी आपकी क्या है, आपके करेक्टरिस्टिक्स क्या है हजार्ड्स के इसमें। दे मे बर्न और explode when expose to heat, spark और flame. Flammable burns readily at room temperature, combustible burn when heated, ठीक है, हीट करने पे एकदम से क्या हो जाता है, बर्न हो जाते हैं, जलने लग जाते हैं। Store away from the class C, oxidising material से इनको क्या करना है, दूर रखना है, क्योंकि ऑक्सीडाइजिंग मटेरियल के कांटेक्ट में आती है, ऑक्सीडाइजिंग मटेरियल भी जलता है और साथ में ये भी जलते हैं, यानी कि दोनों क्या कर जाते हैं, एक्सप्लोड कर जाते हैं। Store away from the away from source of heat, spark and flame.
इनसे आपको दूर रखना है इसको। फ्लेम हो गया, हीट हो गया, स्पार्क हो गया। Do not smoke near these materials, ठीक है। जो आपको देखिए प्रिकॉशंस आपको मैंने बताया था, ड्रिंकिंग, स्मोकिंग, ईटिंग, ये सब आपने क्या करना है, अवॉइड करने हैं आपकी लैब के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे ये, ये प्रिकॉशन भी आपने याद रखना है। उसके बाद देख लीजिए ऑक्सीडाइजिंग मटेरियल। ऑक्सीडाइजिंग मटेरियल के अंदर मैं आपको थोड़ा बहुत एग्जांपल बता देता हूँ। देखिए पारक्लोरीन्स हो गया आपका, क्लोरीन हो गया, ब्रोमीन हो गया, ये क्या होते हैं एकदम से आपका क्या हो जाते हैं, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके जलने स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। इसका एग्जांपल जो क्लोराइड्स होते हैं, परक्लोराइड्स होते हैं और आपके पार एसिड्स होते हैं, बहुत सारे आपके इसके एग्जांपल्स हैं। Inorganic, inorganic substance, mostly inorganic substance होते हैं बहुत सारे, जो क्या होते हैं ऑक्सीजन के साथ बिल्कुल हल्का सा कांटेक्ट करते हैं और एकदम से क्या होते हैं एक्सप्लोड हो जाते हैं या फिर जलना स्टार्ट कर देते हैं। तो उनमें उनको बोलते हैं आपके oxidising material. Can cause other material to burn और explode by providing oxygen, may burn skin and eye on contact, ठीक है। आपका स्किन और आई अगर कांटेक्ट में आ गई इसके तो क्या होता है, जलाता है, इरिटेशंस करता है आपकी स्किन में या फिर आपकी आंखों में इरिटेशन स्टार्ट कर देगा। देख लीजिए प्रिकॉशंस क्या है आपका, stay away from the class B. देखिए आपको उनको क्लास बी से दूर रखना है। क्लास बी और क्लास ए जब भी क्या होंगे नज़दीक नज़दीक आएंगे तो यहाँ पे क्या है इनकी बर्न होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। Store away from source of heat and ignition, ठीक है। इग्निशन से आपने दूर रखना है और हीट से भी दूर रखना है। Wear the recommended protective equipment and clothing, ठीक है। क्लोथिंग और आपका इक्विपमेंट आपको क्या करना है, आपकी पहनने है। देखिए क्लास डी में देखिए पॉइजनस एंड इन्फेक्शियस मटेरियल, इसमें डिवीजन फर्स्ट में आपका, डिवीजन फर्स्ट में ऐसे आपकी डिफरेंट डिफरेंट पॉइजनस गैसेस होती हैं या फिर आपके पॉइजनस मटेरियल होते हैं जिनको क्या जो बॉडी के कांटेक्ट में आती है क्या हो जाती है, सीरियस इंजरीज हो जाती है। तो वो आपका डिवीजन फर्स्ट में आता है कि जिससे बहुत ज़्यादा जो बहुत टॉक्सिक होते हैं, सीरियस टॉक्सिक इफेक्ट्स देते हैं और उनमें आपका इस टाइप का साइन आपको दिखाई देगा, साइन याद रखिएगा। मे कॉज इमीडिएट डेथ, ठीक है, and serious injury in if inhaled, swallowed और absorbed through the skin, skin, ठीक है। देखिए स्किन के थ्रू अगर आप क्या करते हो उसको अब्जॉर्ब करते हो या फिर आपका इनहेल करते हो या फिर आपका स्वालो स्वालोइंग करते हो उसको आप इस टाइप के किसी भी पॉइजनस मटेरियल का, तो क्या हो सकती है, सीरियस इंजरीज हो सकती है आपकी बॉडी की, आपकी जो विसरल ऑर्गन्स है उन पर अफेक्ट पड़ सकते हैं या फिर डेथ तक होने के चांसेस बन जाते हैं आपके। तो आपको क्या करना है, प्रिकॉशन देख लीजिए, अवॉइड इनहेलिंग गैस और वेपर। देखिए लैब के अंदर कोई भी गैस है, ठीक है, उसको क्या नहीं करना है आपने, इनहेल नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि उसको क्या हो सकता है आपको हजार्ड्स हो सकते हैं।
Avoid skin and eye contact. Skin और आई कॉन्टेक्ट के, के उसकी जो, जो भी आपका पॉइजनस मटेरियल है उससे क्या रखना है आपने स्किन और आई को दूर रखना है, क्योंकि क्या भी सेंसिटिव होती है स्किन और आई आँख भी, ठीक है। Wear the recommended protective equipment and clothing, ठीक है। आपने क्या करना है, ग्लव्स और आपका मास्क, ये सारी चीज़ें आपने क्या करना है, पहन के रखनी है। Do not eat, drink और स्मोक नियर these material, ठीक है, क्योंकि आपका क्या हो सकता है स्मोकिंग के साथ आपकी बॉडी के अंदर जा सकता है, तो आपने क्या नहीं करना है, खाने के साथ आपकी बॉडी में जा सकते है, तो ये सारी चीज़ें आपने क्या करना अवॉइड करनी है। वॉश हैंड आफ्टर हैंडलिंग, ठीक है, जब आप क्या कर दोगे इनको हैंडल करना, हैंडल कर दो, हैंडल कर दोगे तो उसके बाद आपको क्या करना है, अपने हाथ को, अपने हाथों को क्लीन करना है, क्योंकि आपके हाथों में रह गए तो आपकी बॉडी में जाने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब देख लीजिए डिवीजन टू में ये क्या होते हैं, थोड़ा कम टॉक्सिक होते हैं लेकिन आपका टॉक्सिक होते हैं, ठीक है। Material causing other toxic effects, ठीक है, ये आप मोस्टली आपके क्रॉनिक डिजीजेस देते हैं आपके, जो कम जब कम, जो कम ये होते हैं टॉक्सिक होते हैं। देखिए कम टॉक्सिक होने का मतलब एक क्या होता है, एकदम से आपका अफेक्ट नहीं देंगे, आज आप उसके कॉन्टैक्ट में आ गए, कल भी उसके कॉन्टैक्ट में आ गया, परसों भी उसके कॉन्टैक्ट में आ गया, तो इस टाइप से क्या अगर आप डेली उसके कॉन्टैक्ट में आ रहे हो तो ये एक धीरे धीरे आपकी बॉडी को क्या करता है, हार्म करता रहता है, करता रहता है, और एक आपको क्या देगा, एक बड़ी डिजीज़ दे देते हैं, जैसे कैंसर हो गया, इस टाइप की जो कैंसर, कैंसरस डिजीज़ होती है वो इसी टाइप की टॉक्सिक से होती है। देख लीजिए आपका मे कॉज डेथ और परमानेंट इंजरी फॉलोइंग रिपीटेड और लॉन्ग टर्म एक्सपोजर, ठीक है, एक लंबे टाइम तक आप क्या किया उसका जो एक्सपोजर एक्सपोज किया, ठीक है, आपने आप उसकी आपको उसकी वो आपकी बॉडी उसकी कॉन्टेक्ट में आई, जिस वजह से क्या हो जाता है वो जो ये होते हैं आपके टॉक्सिक मटेरियल होते हैं वो धीरे धीरे क्या करते हैं chronic disease convert chronic disease create कर देते हैं बॉडी के अंदर। May irritate skin, eye and breathing passage, may lead to chronic lungs problem and skin sensitivity, ठीक है, आपका स्किन सेंसिटिविटी uh, आपका हो गया, क्रॉनिक लंग प्रॉब्लम्स हो गया, ये सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट कर देते हैं और आपका आँख, स्किन और आपके ब्रीदिंग पासेज पे क्या कर देते हैं आपका इरिटेशन स्टार्ट कर देते हैं। उसके बाद आपका मे कॉज लीवर और किडनी डैमेज, जो मैंने आपको बताया, क्रॉनिक डिजीजेस दे देते हैं और आपके विसरल ऑर्गन्स पे अफेक्ट करते हैं। कैंसर, बर्थ बर्थ डिफेक्ट्स और स्टेरिलिटी, ठीक है, स्टेरिलिटी, स्टेरिलिटी क्या होता है आपका, स्टेरिलिटी क्या जो होता है आपका, ये आपके हैं स्टेरिलिटी मतलब आपके जो गोनाड्स होते हैं उनमें क्या हो जाते हैं, स्पर्म प्रोडक्शन हो गया या फिर आपका ओवर प्रोडक्शन हो गया, ये रुक जाता है, ठीक है। इस वजह से क्या होता है, बर्थ डिफेक्ट्स आ जाते हैं या फिर आ, स्टरलाइज स्टरिलिटी हो जाता है, जिस वजह से क्या हो जाता है आपका जो क्या होता है जनरेशन क्या होती है बढ़ नहीं पाती है। तो ये ये सारी की सारी क्या हो जाती है, इससे डिफेक्ट्स आ जाती है ह्यूमन बॉडी के अंदर। तो ये डिफेक्ट्स से बचने के लिए आपको क्या करना है, प्रिकॉशंस फॉलो करने हैं। प्रिकॉशंस आपके बिल्कुल उस आपके डिवीजन फर्स्ट की तरह है कि आपने क्या करना है, गैस हो, गैस हो गया और आपका ये वेपर हो गया, इनको क्या करना है, अवॉइड करना है इनहेल करने से। और आपके इक्विपमेंट्स आपने जो आपने रिकमेंडेड प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स होते हैं उनको यूज़ करना है। डिवीजन थर्ड में आ जाते हैं बायो हजार्ड्स इन्फेक्शियस मटीरियल। इसमें देख लीजिए आपका बायो हजार्ड्स का साइन कुछ आपको इस टाइप से दिखाई देगा। देखिए ये आपके बायो हजार्ड्स के अंदर कौन आते हैं, जैसे आपके माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गए, जैसे आपके बैक्टीरिया, वायरस, ये सारे आपके क्या आते हैं डिवीजन थर्ड में आ जाते हैं और आपका बायो हजार्ड्स देते हैं। जैसे आपके कोई भी बैक्टीरिया आपकी बॉडी में चला गया तो आपको क्या देगा, आपको हजार्ड्स का आपकी बॉडी में क्या देगा, नेगेटिव इफेक्ट देगा, ठीक है। या फिर आपकी जो आपकी विसरल ऑर्गन्स है उनको क्या करेगा, अफेक्ट करेगा। तो ये बायो हजार्ड्स के अंदर आते हैं। इसमें भी आपको क्या करना है, प्रोटेक्टिव आपके जो इक्विपमेंट्स है, प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट है आपके वो और क्लोथिंग है आपकी, उनका यूज़ करना है। Work with these material in designated areas, ठीक है, आपको डिजाइनेटेड एरियाज भी में काम करना है और साथ में आपको जो एरिया होना चाहिए वो बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। Disinfect, disinfect area after handling, ठीक है, आपको जब आप किसी भी बायो हजार्ड्स मटेरियल जैसे आपको वायरस, बैक्टीरिया, इनका कहीं यूज़ कर रहे हो, किसी टिश्यू के अंदर इनके होने के चांसेस है, तो आपको क्या करना है, जब वो आप उसका यूज़ कर लोगे, आप अपना काम कंप्लीट कर दोगे, तो उसके बाद जिस एरिया में आपने काम किया उसको आपने डिसइनफेक्ट भी करना है, ताकि वो बैक्टीरिया वहाँ अगर वहाँ पे छूट गए या फिर आपके वहाँ पे किसी सरफेस से अटैच हो गए तो वहाँ पे वो क्या हो जाए, उनका वो क्या हो जाए, वहाँ से क्लीन हो जाए या फिर उनका उनकी डेथ हो जाए वहाँ पे डिसइनफेक्टेंट के थ्रू। तो डिसइनफेक्टेंट आपने डिसइनफेक्ट करना है आपने उस एरिया को। वॉश हैंड्स आफ्टर हैंडलिंग, और साथ में आपको खुद की सेफ्टी भी करनी है हाथ धुल के। उसके बाद देख लीजिए class C corrosive material. Corrosive material क्या होते हैं आपके, कोरोसिव मटेरियल आपके होते हैं जैसे आपका बहुत सारे एसिड्स होते हैं, बेसिस होते हैं, ठीक है, लिक्विड मटेरियल्स होते हैं, जिनसे क्या होता है बर्न होने के चांसेस हो जाते हैं। तो इनको भी आपने क्या रखना है, ये भी क्या करते हैं आपकी स्किन और आई को आई कांटेक्ट में आने से क्या कर देते हैं, आपकी जलाना स्टार्ट कर देते हैं, बर्न स्टार्ट कर देंगे, बर्निंग स्टार्ट कर देंगे आपके आई को या फिर स्किन को। Will burn tissue और रेस्पिरेटरी ट्रैक if inhaled, और अगर आपने इनको लिक्विड लिक्विड को आपने क्या कर दिया, इनहेल कर दिया, ठीक है, या फिर स्वालो स्वालोड कर दिया, तो क्या हो जाएगा आपके अंदर के जो विसरल ऑर्गन्स होते हैं जैसे लंग्स हो गया आपकी किडनी और आपका डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया, उस पर क्या कर देते हैं, अफेक्ट करते हैं।
अब देख लीजिए आपके store acids and bases in separate area, ठीक है। सेपरेट एरिया में आपको रखने हैं खुद, और आपके क्या प्रोटेक्टिव जार्स होते हैं उनकी, उन जार्स में आपने उसको क्या रहना कलेक्ट करके रखना है। Avoid contact with skin and eye, ठीक है, आई और आँख और स्किन के कॉन्टेक्ट में आपने उसको नहीं लाना है, ठीक है। आंखों में क्या है आपने ग्लासेस पहनने। Wear the wear the recommended protective equipments and clothing. आपको क्या करना है, आपके जो प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स होते हैं और क्लोथिंग होती है वो आपने पहननी है। देखिए लैब में आपका जब भी जा, जाओगे आप तो आपको प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स और आपका क्लोथिंग का ध्यान रखना ही पड़ेगा, क्योंकि वो सबसे पहले क्या है अपनी सेफ्टी के लिए होते हैं, ठीक है। तो अगर जब तक आपने अपनी सेफ्टी नहीं देखी तब तक क्या है आपको खतरा हो सकता है लैब में। उसके बाद देखिए class of dangerously reactive material may be unstable, reacting dangerously to jarring, comparison heat और exposure to light, may burn, explode और explode और procedure procedure dangerous gases when mixed with incompatible material. देख लीजिए आप इसमें भी क्या आपका बर्निंग के चांसेस हो जाते हैं, बर्निंग के चांसेस बनते हैं क्योंकि आपके डेंजरसली रिएक्टिव मटेरियल क्या होते हैं, कभी भी ऑक्सीजन या फिर किसी या फिर आपके लिक्विड जैसे वाटर हो गया, ठीक है, इनके कांटेक्ट में आते हैं क्या कर देते हैं, एक्सप्लोड कर देते हैं। तो ये डेंजरसली रिएक्टिव मटेरियल के अंदर आते हैं और इसका जो साइन है ये कुछ आपका इस टाइप से होता है। इनको अब आपने क्या करना है, प्रिकॉशन इसमें फॉलो करने है आपने। Store away from the heat, avoid shock and friction, ठीक है। आपने क्या ना शॉक और फ्रिक्शन से भी इसको, शॉक और फ्रिक्शन को क्या करना है, अवॉइड करना है। Wear the recommended protective equipment and clothing, तो आपका इसका आपने क्या करना है, आपके प्रिकॉशन से इनको फॉलो करना है आपने। उसके बाद देख लीजिए आपका लास्ट में आपका safety and precaution in laboratory, ये आपके सारे के सारे जो है जो मैंने ऊपर से आपको बताए, ठीक है, वो सारे आपके कंबाइनली यहाँ पे दे रखे हैं, ठीक है, इनका आपने यूज़ करना है। Okay, thank you.